Filmy Chachi की Chat. हेलो जी, हेलो ये डर्टी नॉटी फेलोज, आ चुकी हूँ मैं आपकी Filmy Chachi आज लेके एक सवाल। सवाल ये है कि क्या आपने कभी आज तक सुना है कि किसी की बीवी बनने के लिए उसको मंथली सैलरी दी जाए? और क्या आपने ये सुना है आज तक कि शादी के बाद जब तलाक हो तो उसकी चर्चाएं इतनी ज़्यादा हो कि जितनी शादी की भी नहीं हुई, और सिर्फ इसलिए क्योंकि उसको मिला 200-300 करोड़ रुपया और उसको वाकई खबर बनाने के लिए इतने पैसे की बात हो रही है सोशल मीडिया में जगह जगह। अब आप कह रहे हो कि आज Filmy Chachi को क्या हो गया, इतनी सीरियस बातें कर रही है, बट सीरियस बात तो है ही। एक एक्ट्रेस हुआ करती थी नीतू चंद्रा, जिसने गरम मसाला और ओए लक्की लक्की ओए में काम किया था। देखो फोटो देख के तुम समझ गए हो कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। ये जो एक्ट्रेस है इसने अभी पीछे एक इंटरव्यू देख के सनसनी फैला दी है। ये कह रही है कि इसको एक बार एक बिजनेसमैन ने ऑफर किया था कि वो उसको हर महीने 25 लाख रुपए सैलरी देगा उसकी बीवी बनने के लिए। अब मैं कहती हूँ कि किसी को झाड़ू लगाने की सैलरी मिले, किसी को रोटी बनाने की मिले, पर किसी को बीवी बनने की सैलरी मिले ऐसा तो मैंने आज तक नहीं सुना। पर मैं ये कहती हूँ कि ये बॉलीवुड में क्या-क्या होता रहता है। अब लेकिन बात ये बिल्कुल सच है क्योंकि नीतू चंद्रा ने खुद ये बताया है कि ऐसा उसके साथ हुआ है और वो कहती है कि उसकी जो कहानी है वो एक सक्सेसफुल एक्टर की फेलियर स्टोरी है, अपने आप को खुद ही फेल बता रही है। पर वो ये ऐसा इसलिए कह रही है क्योंकि उसके पास आज की डेट में काम ही नहीं है। अब सोचो एक ऐसी एक्ट्रेस लल्ली जिसने 13 नेशनल अवार्ड विनर्स के साथ काम किया है, बड़ी बड़ी फिल्में करी हैं, आज की डेट में उसके पास काम ही नहीं है। काम है तो सिर्फ सैलरी वाली वाइफ बनने का। पर देखो बात ऐसी है ना कि लोग कहते हैं कि ज़िंदगी में बड़ी परेशानियां आती हैं और जब परेशानियां आती है तो इंसान टूट भी जाता है। तो जब उससे पूछा गया कि जब इतनी बुरी हालत में हो मैडम तो कभी सुसाइड करने का ख्याल आया, तो वो बेचारी रोते रोते बोली कि हाँ आया तो ज़रूर है। और मैं ये सोचती हूँ कि लोग ऐसा क्यों करते हैं कि किसी के मरने के बाद ही उसे याद करते हैं, जबकि उसने अपनी ज़िंदगी में कई सारे ऐसे काम किए हैं जिसके लिए उसको याद किया जाए। अब देखो ये तो एक बात सनसनी फैलाने वाली है ही है, पर उसने एक बात और बताई। बहुत लोग कहते हैं बॉलीवुड में castingcouch होता है, कोई कहता है होता है, कोई कहता है नहीं होता है। लेकिन जो लोग कहते हैं कि बॉलीवुड में castingcouch नहीं होता है, उनके मुंह पे तमाचा मारते हुए नीतू चंद्रा ने खुद ये बात बोली। एक जाने माने कास्टिंग डायरेक्टर ने उस, उसका ऑडिशन लिया और एक घंटे के अंदर ही बोल दिया कि जी आपके साथ काम नहीं हो पाएगा क्योंकि मज़ा नहीं आ रहा है।
अब वो कहती है कि आप मेरा ऑडिशन ले रहे हो और एक घंटे के अंदर मुझे बता भी देते हो रिजल्ट कि नहीं हो पाएगा, जबकि आप कास्टिंग डायरेक्टर हो, ना अपने डायरेक्टर से बात की, ना प्रोड्यूसर से, ना किसी को ऑडिशन दिखाया। तो ऐसे में साफ समझ आता है कि आपकी इंटेंशंस क्या थी। तो इसीलिए वो कहती है कि ये इस तरह की चीज़ें जब बॉलीवुड में होती है तो इससे किसी भी एक्टर का कॉन्फिडेंस जो होता है वो पूरी तरह से हिल जाता है। बस वही बात है। और उसी चीज़ को लेकर उसको भी लगा कि देखो किस तरह की इंडस्ट्री है ये। वैसे अगर बात करें नीतू चंद्रा के प्रोजेक्ट्स के बारे में तो अभी लड़की जो है वो हॉलीवुड में भी डेब्यू कर रही है। नेवर बैक डाउन रिवोल्ट करके एक फिल्म है, उसमें इसने ताइक्वांडो वाली लल्ली का काम किया है। वैसे ये खुद ही ब्लैक बेल्ट फोर्थ डैन है ताइक्वांडो की, और ये जिसे कहते हैं कि मैंने बॉडी डबल्स का इस्तेमाल नहीं किया, ये कहती है क्योंकि मैंने बड़ी इसके लिए प्रैक्टिस की। अब देखो क्या कह सकते हैं, कई सारे ऐसे लोग हैं जो बॉलीवुड से परेशान होके हॉलीवुड चले गए, जैसे कि प्रियंका चोपड़ा। अब ये लल्ली प्रियंका के नक्शे कदम पे है या नहीं, पर बात तो ये है आज की डेट में कि एक इसका भी यही हाल है जो एक टाइम पे प्रियंका चोपड़ा का हो गया था कि बॉलीवुड में प्रियंका चोपड़ा की ज़रूरत किसी को महसूस नहीं होती थी। आज की डेट में इसको भी यही लगता है कि इतना काम करने के बाद भी बॉलीवुड वालों को इसकी ज़रूरत नहीं है। तो अब क्या कह सकते हैं भाई, बड़ी ही ऐसी इंडस्ट्री है ना कि लोग किसी की कोई परवाह ही नहीं करते हैं, हर कोई अपने से मतबल रखता है, तभी तो कहते हैं bollywoodbullshit. खैर मैं आज ख़राब मूड में हूँ तो इसीलिए सोच रही हूँ कुछ मीठी खीर वीर बनाऊँ। तो मैं चलती हूँ, एक और अच्छी न्यूज के साथ आती हूँ बहुत जल्द अच्छे मूड के साथ। Bye bye. <laughs> ये मेरा Filmy Chachi का चैनल है, इसे सब्सक्राइब करो, बेल का बटन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लो, फिर नहीं कहना बताया नहीं।